एक स्कूली बच्चे पर भारत माता की जय बोलना भारी पड़ गया है। School में राष्ट्रगान के बाद बच्चे ने भारत माता की जय का नारा लगाया और उसके बाद उसके बदले में उसे घंटों जमीन पर बिठाया गया है। इतनी कड़ी सजा देने का मामला जब से सामने आया है, लोग इसका जमकर विरोध कर रहे हैं, क्योंकि एक नारे की वजह से बच्चे को घंटों जमीन पर बिठाया गया है। इतना ही नहीं, बल्कि शिक्षक ने बच्चे को जयकारा School में नहीं बल्कि अपने घर में लगाने की चेतावनी भी दी है। और अब जब इस बात की जानकारी हिंदू संगठनों के नेता को मिली तो सबके सब पहुंच गए School और वहां जमकर हंगामा शुरू कर दिया गया। बच्चे को मिली इस सजा के विरोध में School गेट के बाहर Hanuman Chalisa का पाठ भी पढ़ा गया है। तो क्या है पूरा मामला, आपको हम विस्तार से आगे की खबर में बताएंगे, मगर उसके पहले नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे।
अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के साथ, जो है ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ
कजारिया। देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं।
और जहां मिलती है सभी प्रकार के Indian and imported granite, marble, sanitary एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकर्षक संग्रह।
माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड मतलब a complete floor solutions.
New Zero Mile, Dadar Road, Muzaffarpur. Call double nine three four seven five three triple one.
मामला मध्य प्रदेश के गुना का है, जहां एक छात्र को इसलिए सजा मिली है कि उसने आखिर भारत माता की जय का नारा School में क्यों लगाया। School में बच्चे को इस वजह से एक शिक्षक ने कड़ी सजा दी है, जिसका विरोध अब बच्चे के घर वालों से लेकर इलाके के सभी लोग कर रहे हैं। धीरे धीरे ये मामला तुल पकड़ता जा रहा है, जिसके विरोध में अभिभावकों ने School के बाहर विरोध प्रदर्शन भी किया। बच्चे की माने तो उसका कहना है कि उसने सिर्फ राष्ट्रगान के बाद भारत माता की जय का नारा ही लगाया था, जिसके बाद एक टीचर ने बच्चे के कॉलर को पकड़ा और उसे लाइन से बाहर निकाल दिया। बच्चे को प्रिंसिपल के पास जाने को कहा गया और टीचर ने नारा School में नहीं बल्कि घर में लगाने की बच्चे को धमकी भी दी है। इसके अलावा भी चार से पांच पीरियड तक बच्चे को क्लास से बाहर बैठाया गया, जमीन पर बिठाया गया है। तो वहीं अब इस घटना के विरोध में बच्चे के अभिभावक से लेकर इलाके के लोग और हिंदू संगठन के लोग School प्रशासन पर कड़ी कार्रवाई करने की मांग कर रहे हैं। गुना के क्राइस्ट सीनियर सेकेंडरी School के बाहर इकट्ठा होकर पेरेंट्स Hanuman Chalisa पढ़कर शिक्षकों को सजा देने और ऐसी घटना फिर दोबारा किसी के साथ ना हो इसके लिए प्रदर्शन कर रहे हैं। तो वहीं अगर School के प्रिंसिपल की माने तो उनका कहना है कि शिक्षक ने बच्चे को सजा भारत माता की जय का नारा लगाने के लिए नहीं दिया था, बल्कि इस नारे का मजाक बनाने के लिए दिया था। राष्ट्रगान खत्म होने के बाद जब सारे बच्चे अपने अपनी क्लास में जा रहे थे, तभी एक छात्र ने भारत माता की जय का नारा लगाया और उसने ये नारा देशभक्ति में नहीं बल्कि मजाक के तौर पर लगाया था, ऐसा उस शिक्षक का कहना है, जिसे लेकर बच्चे को लाइन से बाहर निकाला गया पहले उसे क्लास टीचर ने डांटा, उसके बाद प्रिंसिपल के पास भेजा गया और उसके बाद उसे ये सजा दी गई है। उसे चार से पाँच पीरियड तक क्लास से बाहर बैठाया गया, वो भी जमीन पर, और उसे कहा गया है कि ऐसा मजाक वो दोबारा ना करे। आपको बता दें, इस पूरे मामले को लेकर थाने में एफआईआर भी दर्ज हो चुका है, जिसके बाद अब पुलिस का कहना है कि वो इस मामले की जांच करेंगे और अगर शिक्षक की गलती निकलती है तो उन्हें सजा भी दी जाएगी। बाकी ऐसा मामला पहले भी कई बार सामने आ चुका है, जहां बच्चों को कभी राष्ट्रगान के लिए तो कभी देशभक्ति नारा लगाने के लिए सजा दी जाती है। इस बार मध्य प्रदेश से ये मामला सामने आया है, तभी से लोगों में आक्रोश देखने को मिल रहा है। अब उस मामले में जांच चल रही है, आगे कोई भी अपडेट आती है तो आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप अपनी राय ऐसे मामलों को लेकर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो को भी शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Janta Junction. कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।